काफ़ी बार आपने ऑब्जर्व करा होगा कि कभी कभार क्या होता है कि जितने मार्क्स आप डिज़र्व करते हो आपको एग्ज़ाम में उससे कम मार्क्स मिलते हैं। और इसका जो मेन रीज़न होता है ना, वो होता है हमारा आंसर राइटिंग स्किल्स, हमारा पेपर को प्रेजेंट करने का एक तरीका। और बहुत बार ऐसा भी होता है कि कुछ स्टूडेंट्स जो क्लास में बैक बेंचर्स होते हैं, जो एवरेज होते हैं, और उनके अच्छे नंबर आ जाते हैं just because of answer writing skills, क्योंकि पेपर में एग्जामिनर को नहीं पता, वो आपको पर्सनली नहीं जानते, उनको नहीं पता कि तुम्हें कितना आता है, तुमको क्या चीज़ नहीं आती। तो वहाँ पर आप बात नहीं करेंगे, आपकी जो आंसर शीट है, आपकी जो कॉपी है, वो बात करने वाली एग्जामिनर को, वो बताएगी कि मैंने बहुत अच्छा पढ़ा है या फिर मैंने नहीं पढ़ा है। एंड इसी की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो एक्सपेक्ट तो ज़्यादा मार्क्स कर रहे होते हैं, पर फिर भी उनको थोड़े कम मार्क्स मिल जाते हैं उनके एक्सपेक्टेशन से, क्योंकि आंसर राइटिंग स्किल्स बहुत ज़्यादा एक रोल प्ले करते हैं कि किस तरह से आप अपने पेपर को प्रेजेंट करके आ रहे हैं एग्जामिनर के आगे। और एक चीज़ आपको याद रखनी है कि जो आपकी शीट का फर्स्ट इंप्रेशन है ना, वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। मतलब आपकी शीट के पाँच पेजेस, जो पहले तीन चार पेजेस है ना, वो एग्जामिनर के माइंड में ऑलरेडी एक एक्सप्रेशन डाल देते हैं, क्या ये बच्चा पढ़ने वाला है या फिर इस बच्चे ने ऐसी फालतूगिरी मार रखी है पेपर में, इसको नंबर देने हैं कि नहीं। तो उस इंप्रेशन के सेट होने के बाद एग्जामिनर उसी के अकॉर्डिंगली अपने माइंड को रख के मार्किंग करता है। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो आपको याद रखनी है कि आपका जो पेपर है ना, उसमें जो पूछा गया है उतना ही लिखा करो। यूजली हमें एक चीज़ ये भी याद रखनी होती है कि हमें अपना पेपर लंबा दिखाना है, हमें अपना पेपर दिखाना है कि हमने उसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डाल के उसको अटैम्प्ट करा है, राइट। बट वो चीज़ सिर्फ पॉसिबल होती है फाइव मार्क्स क्वेश्चन में या थ्री मार्क्स क्वेश्चन में। उसके अलावा अगर आप वन मार्कर वाले क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम लगा रहे हो, उसको लंबा लंबा दिखा रहे हो, तो वो आपका टाइम वेस्ट है। एग्जामिनर वन मार्क्स के क्वेश्चन में वन मार्क ही देगा, तो वन मार्क के क्वेश्चन में आपको हमेशा वर्ड लिमिट पे स्टिक रहना है कि सिर्फ टू लाइन्स मैक्सिमम उसका आंसर होना चाहिए। सिमिलरली जो टू मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं वो भी शॉर्ट आंसर्स होते हैं, तो उसको भी आपको वर्ड लिमिट में स्टिक रहना है। जो पूछा गया ना क्वेश्चन में वही आंसर दे के आओ, वहाँ पे आपको घुमा फिरा के नहीं लिख कर आना। वो टेक्निक हम यूज़ करेंगे फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन में, राइट। टू मार्क्स वाले क्वेश्चन में भी जो चीज़ पूछी गई है ना, उसको डायरेक्ट आंसर दे के आओ। और टू मार्क्स का क्वेश्चन आप मैक्सिमम चार लाइन तक लेके जा सकते हो, मतलब जितने मार्क्स का क्वेश्चन होता है ना, आप डबल कर लो उसकी लाइन्स, ऐसा रहता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको अपने दिमाग में रखनी है कि टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में ना हमें अपने प्रेजेंटेशन के साथ साथ आंसर राइटिंग स्किल के साथ साथ दिमाग में रखना होता है कि मेरा टाइम भी साथ साथ निकल रहा है, तो मुझे ये नहीं करना कि मेरे पहले के पाँच पेजेस तो बहुत बढ़िया हैंड राइटिंग में है और फिर उसके बाद के जो आगे दस बीस पेजेस है वो तो मेरी चाइनीज़ हैंड राइटिंग जा रही है। नहीं, मुझे स्टार्टिंग से अपने माइंड पे, मतलब घर से प्रिपेयर होकर जाना है कि मेरी स्पीड भी तेज़ होनी चाहिए पेपर में और मेरी हैंड राइटिंग भी अच्छी होनी चाहिए। एक स्पीड एक हैंड राइटिंग, ये दोनों आपको साथ में लेके चलनी है। एक क्वेश्चन स्टूडेंट्स के माइंड में और आता होता है, क्या हमें पेपर को सीक्वेंस वाइज अटैम्प्ट करना है देखो सीक्वेंस ना, अगर आपको पेपर आता है तो आप कोशिश करो आप सीक्वेंस वाइज अटैम्प्ट करो। अगर आपको लगता है कि मुझे फाइव मार्क वाले क्वेश्चन से पहले शुरू करना है क्योंकि मेरी टाइम मैनेजमेंट इतनी बेटर नहीं है, लास्ट तक जाते जाते टाइम कम रह जाता है, तो कई स्टूडेंट्स के साथ ये प्रॉब्लम होता है। तो अगर आप लास्ट वाला सेक्शन उठा रहे हो तो उसका सेक्शन मेंशन करो, फिर उस सेक्शन के सारे क्वेश्चन एक बार में अटेम्प्ट कर लो। फिर अगर आप कोई और सेक्शन अटेम्प्ट कर रहे हो तो वो सेक्शन सबसे पहले बीच में मेंशन करो, राइट। और उससे पहले भी ऐसे दो लाइनों का ब्रेक दे दिया करो ताकि टीचर को ना दिख जाए कि दो लाइनों की स्पेस आ गई, फिर नीचे सेक्शन लिखा है, फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन शुरू हो रहा है। इस तरह से अटेम्प्ट करोगे तो आपका जो सीक्वेंस है ना, चाहे वो ऊपर नीचे भी हो जाए, डजेंट मैटर, सीक्वेंस इतना ज़्यादा रोल प्ले नहीं करता अगर आपने अपने पेपर को नीट एंड क्लीन तरीके से अटेम्प्ट करा है। और अगर आपने अपने क्वेश्चन ऐसे साइड साइड में लिखे हैं छोटे छोटे, और फिर अगला क्वेश्चन आंसर शुरू कर दिया, फिर उसके नीचे एक आंसर लिखा है, फिर अगला, और फिर किसी और सेक्शन का आपने क्वेश्चन उठा दिया है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि टीचर शायद मिस कर जाए कि यार ये वाला जो क्वेश्चन था ये टू मार्कर वाला था या ये थ्री मार्कर वाला था। इसलिए अगर आप सीक्वेंस ऊपर नीचे भी कर रहे हो तो हमेशा अपना जो आंसर नंबर है ना शीट के बीच में लिखो और उसके पिछले क्वेश्चन और अगले क्वेश्चन के बीच में एक लाइन छोड़ दो। एक लाइन तो आप वैसे ही छोड़ते हो, दो लाइन छोड़ दो ताकि टीचर की नज़र जाए। अगर आप अपना सीक्वेंस चेंज कर रहे हो तो उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब टीचर पेपर चेक कर रहा होता है ना वो एक फ्लो में होता है, उसको पता है पहले ये क्वेश्चन आएगा, दूसरा ये आएगा, तीसरा ये आएगा, चौथा ये आएगा, राइट। बट जब आप सीक्वेंस तोड़ते हो, ऊपर नीचे कर रहे हो, तो टीचर का माइंडसेट तो वही फ्लो में चल रहा है, तो उसकी वजह से आपको वो गैप देना मैंडेटरी है ताकि वो टीचर की नज़र में आ सके, उससे स्किप ना हो जाए आपका आंसर, राइट। अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है कि जो आपके थ्री मार्कर क्वेश्चन और जो आपके फाइव मार्कर क्वेश्चन हैं उनमें जितना हो सके, स्पेशली फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन में आपको अपने डायग्राम इंक्लूड करने हैं, आपको फ्लो चार्ट, मतलब जो पॉइंट्स आपने थ्योरी में समझाया ना उसको एक बार फ्लो चार्ट में भी समझा दो। अगर आपके कोई सब, लाइक सब हेडिंग्स हैं, सब टॉपिक्स हैं, अगर उस आपने उसको एक्सप्लेन करा है एक एक पॉइंट को, तो उस हेडिंग को भी हाईलाइट कर दो। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहते हैं उसको भी हाईलाइट कर लिया करो, चाहे वन मार्क में है, चाहे टू मार्क में है, चाहे थ्री मार्क में है, ताकि जो टीचर की सीधा नज़र है ना वो तुम्हारे हाईलाइटेड पॉइंट पे जाए। और यहाँ पे तुम्हें लगता है कि यार मेरी स्पेलिंग मिस्टेक होने वाली है ना, यहाँ पे मुझे लग रहा है मैं श्योर नहीं हूँ कि मेरी स्पेलिंग सही है कि नहीं, तो वहाँ पे हाईलाइट मत करना, क्योंकि फिर आप टीचर को दिखा रहे हो कि भाई हमने यहाँ पे गलती करी, आप देखो, तो वहाँ पे आप टीचर को एक मौका दे रहे हो कि आपके नंबर काटे। तो जहाँ पे आपको लग रहा है कि मिस्टेक हो सकती है वहाँ पे हाईलाइट मत करना, चाहे वो चीज़ इंपॉर्टेंट भी है, राइट। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको हाईलाइट करते चलना और फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन में फ्लो चार्ट इंक्लूड करना। अगर आपकी कोई केमिकल इक्वेशन आती है उसको इंक्लूड कर लेना। अगर आपको लगता है कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशन यहाँ पे बन रहा है उसको डाल देना, then उसको आसपास रेक्टेंगुलर बॉक्स बना देना उसको हाईलाइट करने के लिए, ताकि टीचर की नज़र सीधा जाए कि अच्छा ये डेरिवेशन होगी, ये इसका कंक्लूजन है, that's it.
टीचर सिर्फ क्या देखता है, ऊपर इंट्रो देखता है कि इसने ये डायग्राम बना दिया है, ये इसने इंट्रो दे दी, लो कि ये लिख दिया let this be this, let this consider this, right. आपका डायग्राम आ गया, उसमें लेबलिंग एकदम सही हो रखी है, देन आपने मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हाईलाइट कर दिया, आपको सीधा नंबर मिलेंगे डेरिवेशन में, उसको बीच में देखना ही नहीं है, राइट। इस तरह से होता है। सेम अगर आप कोई थ्योरेटिकल क्वेश्चन कर रहे हो तो वहाँ पे आपके फंक्शंस हैं या फिर उसको हमेशा पॉइंट्स में लिखो। अगर पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है तो पाँच पॉइंट्स तो दे के ही आओ, अगर आपके पॉइंट्स दो लाइन के हैं या तीन लाइन के हैं। अगर आपके पॉइंट्स इससे छोटे हैं, मतलब तीन चार लाइनों के नहीं है, तो आपको पर पॉइंट्स उसके नंबर ऑफ पॉइंट्स बढ़ा दो, फिर अकेले पाँच छः काम नहीं चलेगा, फिर आपको उसमें सात आठ डालने पड़ेंगे। हो सके तो एग्जाम्पल इंक्लूड करो। इस तरह से ना ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती है, आपके पेपर को ना एकदम अलग से ही दिखा देती है। और पूरे पेपर में आपको याद रखना है कि आपका पेपर सिमेट्रिकल लगना चाहिए, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो सिमेट्री से क्या होता है ना, सिमेट्री से मेरा मतलब ही क्या है, सिमेट्री से मतलब है कि आपके जो लाइन में गैप है ना, आपके कितने वर्ड्स आ रहे हैं। कुछ बच्चे एक ही लाइन में दस पंद्रह वर्ड्स घुसा देते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट लिख देते हैं, और कुछ बच्चे एक ही लाइन में बहुत खुला खुला लिख देते हैं। अब टीचर, टीचर पागल तो है नहीं कि आप इतना खुला खुला लिखोगे उसको लगेगा भाई इसने तो बहुत भर भर के लिखा है। दे आर इंटेलिजेंट पीपल, उनको समझ आता है जानबूझ के पेपर इस तरह से दिखाया है। तो आपको ना बहुत ज़्यादा टाइट लिखना है ना ही बहुत ज़्यादा कम लिखना है, आपको एक प्रॉपर स्पेसिंग रखनी है और कोशिश करो एक लाइन में दस वर्ड्स, इससे ज़्यादा नहीं, मतलब सात आठ, आठ से दस वर्ड्स तक लिखने हैं, राइट। वो जब देखने में अच्छा लगता है ना सिमेट्री, कि अच्छा एक क्वेश्चन आया फिर दूसरा क्वेश्चन आया, वो भी सिमेट्री में है, फिर बीच में आप लाइन लगा रहे हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको हाईलाइट कर रहे हैं, जहाँ पे आपको लग रहा है कि यार ये डेफिनेशन है, इसके साथ एग्जाम्पल आपने देके एक्सप्लेन कर दिया, फिर आपको लग रहा है यार ये डिफ्रेंशिएट वाला क्वेश्चन है, तो वहाँ पे आपने एक टेबल बना दिया, चाहे दो मार्क्स का भी क्वेश्चन है तब भी आप डिफ्रेंशिएट करने के लिए एक टेबुलर टेबल बना के आओ, दो पॉइंट्स इधर दे दो, दो पॉइंट्स इधर दे दो, हो सके तो एग्जाम्पल इंक्लूड कर दो, अगर कोई केमिकल रिएक्शन है तो उसको डाल दो, राइट। इस तरह से जब आप करोगे ना तो वो देखने में पेपर आपका सिमेट्रिकल लगता है, नीट एंड क्लीन लगता है और आँखों को बहुत ज़्यादा प्लीजिंग लगता है। एक सबसे इंपॉर्टेंट टिप जो मुझे आपको बतानी है, जो आपके टाइम मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, वो ये है कि जैसे ही आपको पेपर मिलता है ना, आपको क्या करना है, अगर आपकी टीचर्स अलो करती हैं तो आपको अपनी कॉपी उठानी है और सबसे पहले, क्योंकि क्वेश्चन पेपर बाद में मिलता है, सबसे पहले आपको कॉपी मिलेगी, राइट। आपको उस कॉपी के पीछे एंड वाली शीट में ऊपर लिखना है रफ वर्क पेंसिल से, और पेंसिल से जो जो आपको लगता है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो आपको डर है कि शायद मुझे पेपर मिलने पे भूल जाएँगी, क्योंकि जैसे ही क्वेश्चन पेपर हाथ में आता है हम सारा क्वेश्चन पेपर एनालाइज करते हैं, थोड़ा सा पैनिक हो जाते हैं, जिसकी वजह से there are high chances कि जो इंपॉर्टेंट चीज़ें है वो हमें शायद भूल सकती हैं। तो आपको क्या करना है, वहाँ पे अपने जो आपको कॉपी मिलेगी उसके पीछे पेंसिल से रफ वर्क लिखना है और वहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस हैं, अगर कोई यूनिट्स हैं, कोई फार्मूलाज हैं, कोई आइडेंटिटीज़ हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट स्पेलिंग्स हैं जो तुम्हें लगता है यार मुझे गलत हो सकते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उस पेपर के रिगार्डिंग वो सारी लिख लो।
उसको मैप डाउन कर लो ताकि जब तुम्हें पेपर मिले और अगर कोई तुम्हें क्वेश्चन बाय चांस टफ भी लगे, राइट, तब भी तुम्हारे पास एक कंटेंट होगा जिसके तुम्हें गाइडेंस लेके कर सकते हो, राइट। एंड एक चीज़ और, बहुत बार पेपर में ऐसा भी होता है कि कुछ पोर्शन टफ आ जाता है पेपर में, तो वहाँ पे पैनिक नहीं होना, वहाँ पे घबराना नहीं है कि ये क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा टफ है या ये मुझे नहीं आता। तो एक चीज़ याद रखनी है, वो पोर्शन आपके अकेले के लिए ही टफ नहीं है, वो पर्टिकुलर क्वेश्चन सबके लिए ही टफ होगा, ठीक है। दूसरी बात, उसको अनअटेम्प्ट बिल्कुल भी छोड़ के नहीं आना, उसको आपने अटेम्प्ट करना है। अब उसको कैसे अटेम्प्ट करना है वो मैंने पिछली वीडियो में बताया है, यहाँ पे भी आपको लिंक दे दूँगी, तो जाके ज़रूर से देख लेना, क्योंकि पाँच नंबर के क्वेश्चन को अगर आप अटेम्प्ट नहीं करके आ रहे तो ऑब्वियसली आपको जीरो ही मिलना है, बट अगर आप उसको किसी ना किसी तरीके से अटेम्प्ट करके आएंगे तो there are high chances कि आपको उसमें से तीन नंबर, साढ़े तीन नंबर मिल जाएंगे। विद this note इस वीडियो को एंड करती हूँ। अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, और इस टिप्स को अपने एग्जाम में अप्लाई करना और घर आके मुझे ज़रूर से बताना क्या आपकी इससे स्पीड में हेल्प हुई, आपके पेपर में हेल्प हुई। And I will wait for your comment. और अगर कोई सी भी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। See you in the next video.